हेलो चिल्ड्रन, गुड मॉर्निंग। मेरा नाम अंकिता कुमारी सिंह है। Montbretia के ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। तो मैं आप लोगों को आज Hindi लिटरेचर पढ़ाऊंगी, ठीक है। इसके लिए पहले आप लोग अपना Hindi लिटरेचर का बुक निकाल लीजिए।
तो चलिए बच्चों निकालिए आप लोग। मैं आज आप लोगों को पढ़ाऊंगी पार्ट थ्री, मीन्स ठीक समय। पार्ट थ्री का नाम क्या है? ठीक समय। पहले बच्चों आप बताइए, आपका तो चैप्टर टू यहाँ तक कंप्लीट हो गया है ना? आप लोगों का कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे पार्ट थ्री। पार्ट का नाम है ठीक समय, ठीक है। तो मैं स्टार्ट करती हूँ पढ़ना, ठीक है। अब मैं पहले एक बात बताती हूँ कि जैसे जैसे मैं पढ़ूँगी आप लोग भी मेरे साथ साथ पढ़िएगा, ठीक है। इससे आप लोग को, आप लोग का पढ़ने, आप लोग भी अच्छे से पढ़ना सीख जाइएगा किस तरह से पढ़ा जाता है, ठीक है, ठीक है। इससे आपका रीडिंग पावर भी बढ़ेगा, ठीक है। इसलिए आप मेरे साथ साथ पढ़िएगा, जैसे जैसे मैं पढ़ूँगी वैसे वैसे आप लोग भी पढ़िएगा, ठीक है। तो मैं चलिए मैं पढ़ती हूँ अब। ठीक समय पर नित उठ जाओ, बोलिए आप लोग भी, ठीक समय पर नित उठ जाओ, ठीक समय पर चलो नहाओ, ठीक समय पर खाना खाओ, ठीक समय पर पढ़ने जाओ। बोला आप लोगों ने मेरे साथ साथ। तो चलिए अब मैं बताती हूँ, पहले मैं इन चार लाइन का अर्थ आपको बताती हूँ, समझाती हूँ, ठीक है। ठीक समय पर नित उठ जाओ मतलब हमें डेली सुबह सवेरे सवेरे उठ जाना चाहिए, सूर्योदय के साथ, जैसे सूर्य निकलता है ना उसके साथ साथ ही हमें उठ जाना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वही हमारे उठने का सही समय होता है, ठीक है। इसलिए इसमें लिखा है, ये पूरा कविता ठीक समय पर पर डिपेंड है, ठीक है। मीन्स हमें कौन काम कब और किस समय पर करना चाहिए, ठीक है। तो इसमें लिखा है कि हमें नित्य मतलब रोज़, ठीक है, हमें रोज़ सही समय पर उठ जाना चाहिए, लेट करके नहीं उठना चाहिए, ठीक है। मीन्स हमें सूर्योदय के साथ डेली सुबह उठ जाना चाहिए, ठीक है। फिर ठीक समय पर चलो नहाओ मतलब हमें उठकर फ्रेश होकर, ठीक है, एकदम अच्छे से समय पर हमें नहा भी लेना चाहिए, ठीक है। नहीं कि सुबह उठे और फिर हम चार घंटा से बैठे हुए हैं, नहा नहीं रहे हैं, ऐसा नहीं, ठीक है। हमें नहाना भी एकदम समय पर चाहिए, ठीक है। ठीक समय पर खाना खाओ और नहा धोकर फ्रेश होकर हमें अच्छे से सही समय पर खाना भी खा लेना चाहिए। मीन्स अपना हमारा अपना जो नाश्ता है या दो दोपहर का खाना है या रात का खाना है उसको हमें अपने समय पर खाना चाहिए, ठीक है, ठीक है। इधर ये सुबह का नाश्ता जो उसको दोपहर में, दोपहर का खाना शाम को, इस तरह नहीं, ठीक है। और खाना में हमें क्या कुछ भी आलतू मतलब खाना में हमें क्या खाना चाहिए बताइए? खाना में हमें एकदम अच्छा भोजन खाना चाहिए, ठीक है। अच्छा भोजन मीन्स जो संतुलित आहार होते हैं ना, पौष्टिक भोजन, दाल चावल रोटी, ठीक है, या फ्रूट्स, ठीक है, फ्रूट्स, ग्रीन वेजिटेबल्स, हरा सब्जी, साग सब्जी, ये सब चीज़ हमें खाना चाहिए, ठीक है, खाना में। और ठीक समय पर पढ़ने जाओ, मतलब हमें रोज़ सुबह सुबह समय पर उठकर नहा धोकर अच्छे से खाना पीना खाकर नाश्ता करके हमें समय पर पढ़ने जाना चाहिए। पढ़ने हम लोग कहाँ जाते हैं? स्कूल जाते हैं। पढ़ने कहाँ जाते हैं? स्कूल में जाते हैं ना। तो हमें पढ़ने एकदम स्कूल पे अपने सही समय पर जाना चाहिए। अगर स्कूल नहीं हम घर में भी पढ़ रहे हैं तो हमें अपने समय पर पढ़ने बैठ जाना चाहिए, ठीक है। समझ में आ गया? अब आते हैं ठीक समय पर मौज उड़ाओ, मतलब हमें ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ सारा दिन काम ही कर रहे हैं या फिर पढ़ ही रहे हैं, ठीक है, हमें मौज भी समय पर उड़ाना चाहिए क्योंकि ये भी हमारे आ, हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। मौज उड़ाना मीन्स थोड़ा खेलना कूदना, ठीक है, ये भी बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए हमें मौज भी समय पर, जैसे कि शाम को खेलने का टाइम है तो हमें शाम में थोड़ा सा खेल भी लेना चाहिए, इससे हमारा शरीर क्या रहता है, स्वस्थ रहता है, ठीक है। थोड़ा सा मौज मस्ती भी करना चाहिए, लेकिन थोड़ा सही समय पर करना चाहिए। ये नहीं कि हम सारा दिन सिर्फ मौज मस्ती कर रहे, पढ़ाई लिखाई नहीं कर रहे, ऐसे नहीं। हमें मौज मस्ती भी कब करना चाहिए, सही समय पर। देखिए लिखिए, ठीक समय पर मौज उड़ाओ, समझे। अब है ठीक समय पर गाना गाओ, मीन्स अगर हमको गाना गाने का मन करता है, चलिए मान लीजिए मुझे गाना बहुत अच्छा लगता है और मैं गाना गाना बहुत हमको अच्छा था, हम बार बार गाना गाते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम जब मन तब पढ़ते समय गाना गाने लगे, खाने समय गाना गाने लगे, नहीं, उसका भी एक समय होता है। एक समय आप फिक्स कर लीजिए कि हाँ हमको इस टाइम में गाना गाना है, या आदमी बहुत खुश होता है तो गाना गाता है, ठीक है, उसका एक समय होता है। एक समय के अनुसार हमें हर एक काम को करना चाहिए, समझ गए। फिर ठीक समय पर सब कर पाओ, पढ़ा आप लोगों ने इसको, बोलिए ठीक समय पर सब कर पाओ तो तुम बहुत बड़े कहलाओ, ठीक है। मतलब अगर हम लोग सब काम सही समय पर कर पाएंगे, यदि जैसे कि मान लीजिए हमारे जो प्रधानमंत्री हैं वो क्या करते हैं, देखते हैं सारा काम सही समय पर करते हैं ना, सारा काम सही समय पर करते हैं, तो इससे क्या होता है कि वो देखिए सुबह सुबह समय पर उठते हैं, ठीक है, और बाकी सारा अपना काम, सारा दिनचर्या जो होता है वो अपना सही समय पर खाते हैं, सही समय पर नहाते हैं, अपना बाकी जो उनका अपना काम होता है वो सारा काम वो सही समय पर कर लेते हैं। इसलिए देखिए वो हमेशा एकदम फिट रहते हैं, कभी भी उनको कोई थकावट नहीं होती है, ठीक है। इसलिए हमें भी अपना काम सही समय पर करना चाहिए। इससे क्या होता है, अगर हम अपने सारे काम को सही समय पर कर पाएंगे तभी हम क्या कहेंगे, तो हम क्या कहलाएंगे, तो तुम बहुत बड़े कहलाओ, तभी आप बहुत बड़े कहलाओगे कि हाँ ये बहुत बड़ा बच्चा बहुत बड़ा हो गया, मीन्स बहुत अच्छे बच्चे हो गए आप लोग, ठीक है। आप लोग सारे काम समय समय पर करते हैं, सही समय पर करते हैं, अच्छे से करते हैं, ठीक है। समझ में आ गया कविता? चलिए एक बार मैं और पढ़ती हूँ, आप लोग मेरे साथ साथ पढ़िएगा, ठीक है। ठीक समय पर नित उठ जाओ, ठीक समय पर चलो नहाओ, ठीक समय पर खाना खाओ, ठीक समय पर पढ़ने जाओ, ठीक समय पर मौज उड़ाओ, ठीक समय पर गाना गाओ, ठीक समय पर सब कर पाओ, तो तुम बहुत बड़े कहलाओ, ठीक है। ये हो गया, आप लोग पढ़ लिए। ऐसे ही आप लोग घर में इसको एकदम अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। और ये क्या है? कविता है, ठीक है। तो अब इसके कवि का नाम क्या है बताइए? इसके कवि, इस कविता के कवि का नाम है सोहन लाल द्विवेदी, ठीक है। तो मुझे लगता है कि अब आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे, आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे इस कविता को, ठीक है। चलिए बच्चों, तो अब आपका होमवर्क सुनिए। आपका होमवर्क है, समझ गए? तो आपका होमवर्क है, आप पहले तो मैंने जो पढ़ाया इसको भी आप लोग एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और आपका होमवर्क है रीड चैप्टर टू, ठीक है। ये वाला चैप्टर को आप लोग फिर से एकदम अच्छे से घर में पढ़िएगा, राघवन सुधर गया, ये वाला चैप्टर, ठीक है। ये आपको फिर से पढ़ना है, यही आपका होमवर्क है, रीड चैप्टर टू, ठीक है, समझ गए। और इसको भी लेकिन एक बार, ऐसा नहीं है कि मैंने होमवर्क में दिया इसको आपको नहीं पढ़ना है, नहीं, इसको भी एक बार पढ़ लीजिएगा, अच्छे से समझ लीजिएगा घर में, ठीक है। चलिए, thank you, धन्यवाद।